Hello everyone, welcome back to my YouTube channel edurocket. तो फ्रेंड्स, 144 PEDAGOGY OF ENGLISH की नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम Unit-3 का पार्ट 4 करेंगे, कंस्ट्रक्टिविस्ट पैराडिगम 3.9 और 3.9.1 डिस्कोर्स पर्सपेक्टिव इन कंस्ट्रक्टिविज्म। तो बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, वो कैब आपको साथ साथ समझाई गई है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। 9 the constructivist paradigm होता क्या है ये, इसके बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये बता दिया जाए कि कंस्ट्रक्टिविस्ट कौन होते हैं। तो ये एक वर्ड है कंस्ट्रक्शन या कंस्ट्रक्ट, उससे निकला है ये कंस्ट्रक्टिविस्ट, जिसका मतलब होता है टू मेक, कुछ बनाना। तो एक ऐसी पैराडिगम है जिसमें बच्चा जो है मेनली अपनी नॉलेज खुद से डेवलप करता है। पहले जो एजुकेशन होती थी वो टीचर सेंटर्ड होती थी। टीचर क्या करता था, क्लास में आता था, लेक्चर देता था और उसके बाद हो सकता था कि बच्चों को समझ आए, हो सकता था ना आए, तो बट उसका काम था कि उसको लेक्चर देना है और उसके बाद क्लास से चले जाना है। लेकिन अब क्या होता था, अब क्या हो रहा है, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, लर्नर सेंटर्ड एजुकेशन है। बच्चे को मतलब मध्य में मानकर, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन मानकर उसी को फोकस करके सारी चीज़ें की जाती है। तो इस पैराडिगम में ये होता है कि एक तो लर्नर खुद से अपनी नॉलेज डेवलप करता है, और नॉलेज कैसे डेवलप करता है, वो अपने खुद के एक्सपीरियंस से। चाइल्ड बिहेव करता है एज एन एक्टिव कंस्ट्रक्टर। पहले child as a passive behave करता था, लेकिन अब वो एक्टिवली रोल प्ले करता है, सारी चीज़ों में एक्टिवली जो है पार्टिसिपेशन होता है। वो अपनी जो प्रीवियस नॉलेज है उसको यूज़ करके अपनी नई नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करता है। और इसमें देखिए, इस बुक में क्या दिया हुआ है, जो NCF 2005 है, उन्होंने एनविजन किया है एम और methodology of teaching learning as the process of construction of knowledge by the child. जो चीज़ें हमने आपको बताई है कि कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज एक बच्चा करता है, हर उसकी लाइफ का जो एक्सपीरियंस है वो उसकी प्रीवियस नॉलेज में ऐड होता रहता है, जिससे उसकी लाइफ में कुछ ना कुछ नए आइडियाज़ जो हैं वो क्रिएट या डेवलप होते रहते हैं। तो इस कंस्ट्रक्टिव मेथडोलॉजी में टीचिंग लर्निंग जो एनवायरनमेंट है वो ऐसे डिज़ाइन किया जाता है जिससे लर्नर की जो नॉलेज कंस्ट्रक्शन प्रोसेस है उसमें सपोर्ट मिल सके, उसमें हेल्प मिल सके। तो विल्सन 1996 में डिफाइन करते हैं कि कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग जो एनवायरनमेंट है वो एक ऐसी जगह है जहाँ पे लर्नर एक साथ काम करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और अपनी गाइडेंस के लिए या फिर किसी भी जो लक्ष्य है उनकी खोज के लिए और कोई भी प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटी के लिए वैरायटी ऑफ टूल्स और इंफॉर्मेशंस को यूज़ करते हैं। तो ये कहते हैं कि जो एनवायरनमेंट है वो एक लर्निंग एनवायरनमेंट होना चाहिए, ना कि इंस्ट्रक्शनल एनवायरनमेंट, क्योंकि एक कंस्ट्रक्टिविस्ट जो सेटिंग होती है उसमें लर्निंग पर फोकस्ड ज़्यादा एम्फेसाइज किया जाता है, ना कि टीचिंग पर। तो देखिए, designer of the constructivist learning environment emphasize करते हैं 7 पेडागॉजिकल गोल्स पर।
तो पहला क्या है, provide experiences with the knowledge of what is a constructivist process. तो कंस्ट्रक्टिविस्ट प्रोसेस है क्या, उसके बारे में एक्सपीरियंस मतलब प्रोवाइड करना, नॉलेज के साथ उनको एक्सपीरियंस प्रोवाइड करना, अप्रिसिएशन प्रोवाइड करना, उनके मल्टीपल जो पर्सपेक्टिव्स होते हैं उनके लिए एम्बेड करना लर्निंग जो उनके रियलिस्टिक और रेलिवेंट हैं जो कॉन्टेक्स्ट उसके हिसाब से, एनकरेज करेंगे ऑनरशिप को और लर्निंग प्रोसेस में वॉइस को, यानी जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है उसको हम एनकरेज करेंगे, एम्बेड करेंगे लर्निंग सोशल एक्सपीरियंस में। इसका मतलब ये है कि जो नॉलेज है वो सोशली कंस्ट्रक्टेड होती है। तो ये हम कह सकते हैं कि वाइगोत्स्की और पियाजे जो हैं देखिए कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, तो इन दोनों ने ही सबसे पहले तो पियाजे जी ने ये कहा है कि जब भी नॉलेज कंस्ट्रक्शन होती है तो बच्चा खुद से कर लेता है, उसके लिए सोसाइटी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। लेकिन जो वाइगोत्स्की जी हैं वो ये कहते हैं कि नॉलेज की कंस्ट्रक्शन में सोशली एक्सपीरियंस होना, सोसाइटी का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो नॉलेज है वो सोशली कंस्ट्रक्टेड होती है बाय लर्नर। एंकरेज करते हैं use of multiple modes of representation, जैसे कि रिटर्न है या स्पोकन है, जैसे फिल्मों में, प्रोजेक्ट में या एक्सपेरिमेंटेशन में और बहुत सारी चीज़ों में ऐसा देखा जाता होगा। तो इन सारे मल्टीपल मोड को जो रिप्रेजेंटेशन के मोड्स हैं उनको एंकरेज करना चाहिए और एंकरेज करना चाहिए सेल्फ अवेयरनेस को of knowledge of construction process. जो बच्चे खुद से कंस्ट्रक्ट करते हैं नॉलेज उनको भी एंकरेज करना चाहिए। तो for the proper facilitation of knowledge construction एक टीचर को क्या करना चाहिए, एक इंटरेक्टिव एनवायरनमेंट स्टूडेंट और टीचर के बीच, स्टूडेंट और स्टूडेंट के बीच मतलब डेवलप करना चाहिए, तो ताकि वो आपस में इंटरेक्ट कर पाएँ, कोलैबोरेटिव एक्टिविटीज़ कर पाएँ। कोलैबोरेटिव एक्टिविटीज़ होती हैं जहाँ पे लर्नर्स एक साथ काम करते हैं कोऑपरेटिवली, वो या तो पेयर्स में करते हैं या ग्रुप्स में करते हैं, लेकिन सारे साथ में करते हैं, जो इन्वॉल्व करता है लीडरशिप को, नेगोशिएट करते हैं आपस में, कोऑपरेट करते हैं, जिससे एंकरेज होती है उनकी authenticity way of learning. Same time student जो है उनको एंकरेज किया जाता है to make optimal use of वो क्या जानते हैं and be individual in their thinking process, मतलब उनके पर्टिकुलर इंडिविजुअलिटी को भी एंकरेज करना चाहिए, उनके पर्सपेक्टिव को भी मतलब मद्देनज़र रखते हुए लर्निंग पर फोकस करना चाहिए। एक गुड एग्जाम्पल है इसका रोल प्ले, जहाँ पे स्टूडेंट्स अपना अपना रोल करते हैं, characters in a book, famous historical figures, body parts, plant part, वो कोई भी एक रोल प्ले कर सकते हैं और अपनी एक इंडिविजुअलिटी शो करते हैं। तो इसमें हम समझ सकते हैं डेप्थ और इम्पोर्टेंस ऑफ उनके पर्सपेक्टिव्स। नेक्स्ट है 3.9.1 discourse perspective in constructivism. Discourse, पहले अगर हम बात करें डिस्कोर्स की, तो हमने ये जो वर्ड है वो अपने कम्युनिटी टैब पर भी शेयर किया हुआ है। फ्रेंड्स, हम जो भी बुक आप सॉल्व कर रहे हैं तो हम कोशिश करेंगे जो भी वोकैब इसमें आ रही है उसे कम्युनिटी टैब पर ज़रूर शेयर करें, तो आप लोग वहाँ ज़रूर देखा कीजिएगा। तो डिस्कोर्स का एक मतलब होता है डिस्कशन करना, किसी के बारे में डिटेल में बात करना। तो ये जो आनंदन है वो स्ट्रांगली फील करते हैं कि लैंग्वेज जो है एग्जिस्ट करती है सिर्फ only in the form of discourse, और हमारा जो फोकस होता है वो ये होता है कि हम चाइल्ड को इनेबल करें टू कंस्ट्रक्ट डिस्कोर्स, ताकि वो मतलब डिस्कशन कर पाए, चाहे वो ओरल फॉर्म में हो या फिर रिटन फॉर्म में हो, चाहे वो बोलकर या फिर लिख कर हो। ये सिर्फ पॉसिबल है अगर हम उनको ऑथेंटिक जो है लिंग्विस्टिक एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं थ्रू डिस्कोर्सेस। तो देखिए डिस्कोर्स ओरिएंटेड जो पेडागोजी है वो क्या करती है, करिकुलर ऑब्जेक्टिव्स डिस्कोर्स के टर्म्स में बनाती है, ना कि स्ट्रक्चर्स की टर्म में। डिस्कस करके जो भी बच्चों की नीड होती है उसी के हिसाब से बनता है। फॉर एग्जांपल जो ग्रामर टीचिंग है या टीचिंग ऑफ राइटिंग है, ये एक सेपरेट स्किल नहीं है, बट are inextricably. Inextricably होता है कुछ ऐसा जो इम्पॉसिबल हो टू सेपरेट या डिसएंटेंगल। तो ये लिंक्ड होते हैं स्टूडेंट्स की अपनी ही राइटिंग से, तो ये दोनों अलग अलग नहीं हैं, ये दोनों एक ही हैं। अगर हम स्टूडेंट्स की ओन राइटिंग को एज अ टेक्स्ट यूज़ करें तो टीचर उसको as a constructivist approach teach करने में grammar using one और a combination of the following methods. तो मतलब वो इन मेथड्स का यूज़ करके जो है कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच जो है क्लास में यूज़ कर सकती है। तो देखिए वो मेथड क्या है, mini lessons, grammar journals, 1-to-1 conferences and peer group activities. तो ये यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन किए हुए हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या है, मिनी लेसन। तो मिनी लेसन जो है स्टूडेंट के रिटर्न वर्क से ही अराइज होता है। उनको डिज़ाइन किया जाता है टू बी वेरी ब्रीफ, मतलब एक ऐसा थोड़े में बहुत कुछ कह देना जिसे हम बोल सकते हैं। बहुत ही ब्रीफ होते हैं, क्लियर होते हैं, कंसाइज होते हैं और फोकस्ड होते हैं सिर्फ एसेंशियल मैटर पर। डिज़ाइन किया जाता है to empower all students to understand the purpose of lesson, कि भाई लेसन को प्लान क्यों किया जा रहा है, इस टॉपिक को क्यों पढ़ाया जा रहा है। तो 5 से 10 मिनट का बेसिकली होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक teacher has notice certain problematic sentences from student, suppose एक किसी ने कुछ रिटर्न किया है और टीचर को उसमें कुछ प्रॉब्लम नज़र आ रही है, तो हमें टेक्स्ट बुक की एक्सरसाइज को रेफ़र करने की बजाय उस पर्टिकुलर सेंटेंस को मतलब एक उठाना चाहिए और उसके बाद उसी के ऊपर डिस्कोर्स मतलब डिस्कशन को है प्रमोट कर देना चाहिए about the stylistic choice. Stylistic choice वो वाली चॉइस है जो बच्चों ने ओन की हुई है। बहुत सारे मेथड हैं, बहुत सारी चॉइसेस होते हैं, तो बच्चा एक पर्टिकुलर मेथड को फॉलो नहीं करता तो उसने जो भी चॉइस स्टाइलिस्टिक चॉइस मतलब अपना रखी है उसी पे हमें मेन फोकस रहना है और उसी को मतलब जोर देकर आगे डिस्कशन को प्रमोट करना है। नोट करना है कि स्ट्रैटेजीज जो है वो एम्फेसाइज करें स्टाइलिस्टिक चॉइस को रादर देन राइट और रॉन्ग आंसर। जो हम इस पर ना फोकस करें कि क्या राइट है क्या रॉन्ग, सिर्फ स्टाइलिस्टिक चॉइस को प्रेफर करें। इसीलिए it give students को अपॉर्चुनिटी कर देती है कि वो डिस्कस करें अपनी ही राइटिंग को as well as that of their peers, या फिर अपने पीयर्स ने जो भी लिखा हुआ है। तो ये उनके क्रिटिकल स्किल्स जो हैं शार्पन करेगा और they must consider whether their sentence work और don't work effectively. तो जैसे पर्टिकुलर सेंटेंस पे डिस्कोर्स होगा, डिस्कशन होगा, तो उनको ये पता चल जाएगा कि वो जो सेंटेंस था वो इफेक्टिव था भी या नहीं था। तो ये जो गोल है वो have the students work on 2 और 3 सेंटेंसेस हम एवरी डे इसको ले सकते हैं, इसलिए इसको मिनी लेसन की का नाम दिया गया है। इसमें देखिए कनेक्शन मेनली होता है, टीचिंग मेन होता है, एक्टिवली बच्चे एंगेज्ड होते हैं और ये लिंक प्रॉपर बनाकर चलता है। तो ये चार टर्म्स हैं, कनेक्शन, टीचिंग, एक्टिव एंगेजमेंट और लिंक, जो मिनी लेसन में आप मतलब यूज़ करके अपना रिटर्न मटेरियल पूरा कर सकते हैं एग्जाम में। अब बात करते हैं हम ग्रामर जर्नल की। जो तो जर्नल देखिए मेनली क्या होता है, एक बुक है ऑफ समथिंग जहाँ पे हमारे रिकॉर्ड्स को कैप्ट किया जाता है। तो यहाँ पे ग्रामर जर्नल है, ये ऐसी नोटबुक है जहाँ पे स्टूडेंट्स ऐसा रिकॉर्ड रखते हैं जो अनग्रामेटिकल सेंटेंसेस उन्होंने लिखे होते हैं उसके बारे में। तो टीचर्स ऑफन गाइड करता है स्टूडेंट्स को इन एरर्स के बारे में, लेकिन उनको खुद से करेक्ट नहीं करता। वो रीराइट करते हैं स्टूडेंट्स उन्हीं सेंटेंसेस को और अपने अल्टरनेटिव जो भी स्टाइलिस्टिक चॉइस चूज़ करते हैं और उन सेंटेंसेस को खुद से ही इम्प्रूव करते हैं। और अगर 1-to-1 conference देखें तो इसमें क्या होता है, टीचर डिस्कस करता है एडिटिंग चॉइसेस और मॉनिटर करता है स्टूडेंट की प्रोग्रेस को। तो जो फॉलोइंग सेक्शन है ये हमें आइडिया देगा about a typical lesson which follows the discourse perspective. होता क्या है, देखिए जैसे कोई भी लाइन दे दी उसको कंप्लीट करना हो, unit is title the voice of the voiceless. Issue क्या है डिस्क्रिमिनेशन का, is presented using a number of discourses, जैसे कि cartoon, newspaper report, file, story और पोएम। हम यहाँ पे देखिए एक न्यूज़ रिपोर्ट देखते हैं जिसमें प्रोसेस रीडिंग दी हुई है। Let the learners go through the news reports individually, उनको इंडिविजुअली उस पर फोकस करने दें। एक और दो लर्नर को उनके आइडियाज़ प्रेजेंट करने के लिए कहें जो भी उन्होंने अपनी रिपोर्ट से कंसीव किए हैं। क्लास को 5 से 6 ग्रुप में डिवाइड कर दीजिए, हर एक को each piece of news to 2 groups, मतलब आप ऐसे कर सकते हैं कि मतलब ग्रुप्स बना दीजिए और उनको न्यूज़ का मतलब अलग अलग जो है पोर्शन दे दीजिए और उनको कहिए कि वो उनको रीड करें, इंटरेक्ट करें और हेल्प करें विद टीचर का फ़र्ज़ बनता है कि वो उनको हेल्प करें उनकी रीडिंग में by asking them to refer to the glossary या फिर आस्किंग प्रॉबिंग क्वेश्चंस। तो अब देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, हम कुछ ऐसे क्वेश्चन उनसे पूछ सकते हैं कि रिपोर्ट किस चीज़ के बारे में है, कब हुई ये जो भी इंसिडेंट था, उनमें इन्वॉल्व कौन कौन के थे, कौन कौन थे। तो ये जो ग्रुप है उनको प्रेजेंट करने दें what they have understood from the news report. Let there be brief discussion हम करते हैं on the atrocities against the weaker section. Atrocity होता है फ्रेंड्स जो एक क्रुएलिटी या ब्रूटैलिटी हो गई जो वीकर सेक्शन के मतलब अगेंस्ट दिखाई जाती है, तो उस पर थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कशन देने को कहें बच्चों को। बच्चों को ये कहें कि प्रेजेंट करें कुछ इंस्टेंसेस ऐसी एट्रोसिटीज़ के जो वीकर सेक्शन के अगेंस्ट होती हुई आपने भी देखी हो अपने नेबरहुड में। ग्रुप को कलेक्ट करने दें एज मैनी रिपोर्ट और photos as possible in English और या फिर जो भी लैंग्वेज आप पर्टिकुलर उनको टीच कर रहे हैं। तो let them categorize those issues under 5 और 6 heads. Let all group compile a magazine बनाने दीजिए each using the collection of newspaper reports और फोटोज जो भी डिफरेंट डिफरेंट इश्यू पे बेस्ड हैं। तो based on all these issue let them fill in the table given in the text. Assessing the data entered in the table the learner may prepare a brief report. तो ये इस तरह से आप उनको एक ब्रीफ रिपोर्ट बनाने को दे सकते हैं। इस पैराडिगम में it is expected that teacher जो है वो गोल फिक्स कर देता है विद the student और उनको कहता है कि what they need and want to achieve and different discourse domains and skills. तो मेनली फोकस्ड किया जाता है, स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं, टीचर का इतना अच्छा रोल नहीं, मतलब ज़्यादा रोल नहीं होता है, सिर्फ हेल्प करता है तो ये थी फ्रेंड्स इसकी। तो आगे देखिए इसमें क्या हुआ है, जैसे डायरी दे रखी है as a discourse is introduced in class 4 and autobiographical writing at the secondary level.
तो friends diary as a discourse use हो जाती है क्लास 4 में, और क्लास 9 में हम ऑटो बायोग्राफिकल जो राइटिंग है वो सेकेंडरी लेवल पे स्टार्ट कर देते हैं, not in the 9th class. तो डिस्कोर्स का अगर हम बेसिकली एग्जांपल भी देखें तो हम ये सीधा कह सकते हैं कि अगर दो स्टूडेंट्स अपने रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो ये भी एक डिस्कोर्स का एग्जाम्पल है। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो है Vygotsky theory of social constructivism, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो feel free to like, share and subscribe my channel. Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.